दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं वोल्टास के 1 टन के 5 स्टार ac को, और इसी के साथ ही साथ इंस्टॉलेशन देखेंगे पूरा का पूरा जो किया जाएगा इन वोल्टास की टीम की तरफ से। और ये मेड इन इंडिया ac है, तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, डरना। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. Let's get started. दोस्तों ये है वोल्टास ac का बॉक्स और ऊपर की तरफ रखा गया है इंडोर यूनिट को, नीचे की तरफ है आउटडोर यूनिट। और यहाँ पे देख सकते हो वोल्टास की ब्रांडिंग दी गई है। और राइट साइड में इस बॉक्स के देखें तो यहाँ पे कुछ Products की डिटेल्स दी गई, जैसे प्रोडक्ट का model number, CBU code, IDU code, तो जितनी भी इंफॉर्मेशन है ac से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। और एक बार नीचे की तरफ देखें, यहाँ पे इसी बॉक्स में जो आउटडोर यूनिट की है और यहाँ पे सेम इन्फॉर्मेशन लिखी गई है और जो आप पॉज करके स्क्रीन को देख सकते हो। उसी के बाद अब यहाँ पे कर लेते हैं जल्दी से इसको अनबॉक्स, और अनबॉक्स करने के बाद यहाँ पे आउटडोर यूनिट कुछ इस तरह का देखने को मिलने वाला है। तो ये तो हो गई आउटडोर की अनबॉक्सिंग। अब एक बार कर लेते हैं इंडोर की अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे आप लोग जैसे इस बॉक्स को ओपन करते हो इंडोर यूनिट के, तो यहाँ पे कुछ इस तरह का पैकेजिंग आपको देखने मिलेगा और यहाँ पे इंडोर यूनिट अंदर रखा गया है। और आप लोग देख सकते हो अच्छी तरह से कि यहाँ पे अच्छी तरह से पैकिंग की गई है इंडोर यूनिट की। और बॉक्स में इसके अलावा आपको एक यूज़र मैनुअल देखने मिल जाएगा और यूज़र मैनुअल में ही आपको इसके अंदर ही वारंटी कार्ड भी दिया गया है। इसी के साथ ही साथ दो AAA batteries, कुछ स्क्रूज जो ac के इंस्टॉलेशन में हेल्प करेंगे, और इसी के साथ ही साथ LCD display वाला एक रिमोट। तो दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉलेशन में बढ़ने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि मैं कोई प्रोफेशनल इंस्टॉलेशन वाला पर्सन नहीं हूँ। मैंने जो चीज़ ऑब्जर्व की अपनी आंखों से जब वो इंस्टॉलेशन कर रहे थे वोल्टास की टीम, वही चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में वॉइस ओवर के थ्रू। और दोस्तों अब बात करें इस ac के इंस्टॉलेशन के बारे में, तो यहाँ पे सबसे पहले एक थिन मेटल प्लेट होती है जिसपे हमें ac को माउंट करना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इंस्टॉलेशन के लिए पर्सन है तो वो यहाँ पे हैंग कर रहे हैं। और ये हैंग करने के बाद मुझसे ये भी कंफर्म की थी क्या आपको ये देखने में स्ट्रेट लग रहा है, क्योंकि अगर ये स्ट्रेट नहीं होगा तो ac थोड़ा टेढ़ा देखने में लगेगा, जो बहुत ही गंदी बात होगी। तो ये एक इंश्योर किया उन्होंने बहुत अच्छे से। उसके बाद इंडोर यूनिट में फ्रंट कवर जो होता है उसको ओपन करने के बाद यहाँ पे जो इंस्टॉलेशन के दूसरे पर्सन थे उन्होंने राइट साइड में कुछ एक बॉक्स होता है उसको ओपन किया और वहाँ पे कुछ वायर्स वगैरह कनेक्ट कर रहे हैं। और कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे 3-4 प्रकार की वायर है जो अच्छे से यहाँ पे कनेक्शन के लिए कर रहे हैं वो। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो दूसरे पर्सन है इंस्टॉलेशन वाले, वो एक जो कॉपर कॉइल वाला वायर है उसको सीधा करके AC की तरफ ला रहे हैं जो इंडोर यूनिट को कनेक्ट करेगा। और उसके बाद इंडोर यूनिट का जो यहाँ पे कॉपर वायर का जो ओपनिंग होता है उसको ओपन किया उन्होंने। और ओपन करने के बाद ये जो इंडोर यूनिट है उसको लेके गए दीवार पे, जहाँ पे उनको माउंट करना है ये AC। और AC माउंट करने के बाद यहाँ पे जो बाहर से वायर आती थी कॉपर वाली वायर, और इंडोर यूनिट को कनेक्ट कर रहे हैं। और ये होने के बाद यहाँ पे एक ड्रेनेज पाइप कनेक्ट कर दी कॉपर कॉइल वायर के साथ। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वो कनेक्ट कर रहे हैं। और कनेक्ट होने के साथ ही साथ यहाँ पे एक सेलो टेप भी यूज़ करें जिससे कॉपर कॉइल और ड्रेनेज का जो पाइप है एक ही साथ जुड़े रहे, तो अच्छी तरह से वो सेलो टेप यहाँ पे मार रहे हैं। और सब कुछ हो जाने के बाद इंडोर यूनिट इस समय कुछ इस तरह का दिख रहा है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो टेक्नीशियन है यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं दो कॉपर कॉइल को, क्योंकि यहाँ पे बॉक्स में हमें सिर्फ और सिर्फ 10 फीट ही फ्री मिलता है कंपनी के थ्रू। उसके ऊपर की जो भी वायरिंग या कॉपर कॉइल वाली होती है वो आपको पर फीट के हिसाब से चार्ज करते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने हमें कुछ 14 फुट एक्स्ट्रा लगे तो उन्होंने ये ज्वाइन किया कॉपर कॉइल वाला जो वायर होता है। और आगे की तरफ लेके गए इस वायर को आउटडोर यूनिट की तरफ, और वहाँ पे जाके उन्होंने इसको कनेक्ट किया और वहाँ पे जो भी कनेक्शन करना था वो कंप्लीट किया। और इस तरह से ये इंस्टॉलेशन पूरा कंप्लीट होता है।
तो दोस्तों हम सभी ने देखा यहाँ पे पूरा इंस्टॉलेशन वोल्टास के AC का। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि जहाँ पे ड्रेनेज जो पाइप होती है उसके लिए एक्चुअली में थोड़ा स्लोप चाहिए होता है। तो मुझे नहीं मालूम था कि, मतलब मुझे पता था लेकिन उस समय ध्यान नहीं आया जब मैं अपने घर में वो स्लाइडिंग लगवा रहा था। और स्लाइडिंग लगवाने के टाइम मैंने ऊपर की तरफ होल्ड कर दिया था क्योंकि मुझे लगा कि AC के लिए वो कॉपर वायर वगैरह के जो स्पेस होना चाहिए जाने के लिए एक पार से दूसरे पार, वो मैंने करवा दिया था। लेकिन ड्रेनेज वायर का, ड्रेनेज जो पाइप होती है उसका मुझे आइडिया नहीं आया कि उसके लिए स्लोप चाहिए, तो अननेसेसरी मुझे एक और होल कराना पड़ा जो मुझे बहुत ही गंदा लगा, क्योंकि एक नए स्लाइडिंग में आप एक और होल कराओ तो बहुत बेकार लगता है। मैंने ऑलरेडी ऊपर छोड़ा हुआ था लेकिन मुझे दूसरा भी होल कराना पड़ा।
तो ये मिस्टेक आप मत करना कभी भी, इस चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसी के साथ ही साथ मैं कहना चाहूँगा एक दूसरा पॉइंट, जो अगर आप इंस्टॉलेशन करवा रहे हो तो अभी आप इंश्योर करो कि आप 10 फीट के अंदर ही, मतलब बोलते हैं ना जो 10 फीट का जो होता है इंडोर और आउटडोर का डिस्टेंस उतना ही हो या उससे कम ही हो, जिसकी वजह से आपको एक्स्ट्रा ना पे करना पड़े। यहाँ पे अभी मतलब मेरा जो जहाँ पे मैंने इंडोर और आउटडोर का जो डिस्टेंस है वो 24 फीट का था, तो मुझे 14 फीट का एक्स्ट्रा पे करना पड़ा। तो पर फीट 250 रुपीज़ का आता है कॉपर का ये जो कॉइल जो वायर होता है, तो ये मुझे एक्स्ट्रा पे करना पड़ा। इसी के साथ ही साथ बात करें यहाँ पे इंस्टॉलेशन के प्राइस के बारे में, तो इंस्टॉलेशन मुझे पड़ा 600 रुपीज़ के आसपास। ये वेरी करता है कि आप कहाँ से ac खरीद रहे हो। रिलायंस डिजिटल से खरीदे हुए शायद इंस्टॉलेशन फ्री हो जाए या फिर कुछ कम हो जाए या फिर कुछ बढ़ जाए। मैंने फिलहाल परचेस किया था कोहिनूर इलेक्ट्रॉनिक्स से और मुझे पड़ा इंस्टॉलेशन कॉस्ट 600 रुपीज़। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे मैंने ब्रैकेट वगैरह यूज़ नहीं किया, मेरे पास कुछ घर में ऑलरेडी सेटअप था, उसी को ही मैंने अपने विंडो पे सेट करा के उस पर रखवा दिया। तो यहाँ पे मुझे एक्स्ट्रा ब्रैकेट का नहीं पे करना पड़ा जो कंप्रेसर रखने के लिए यूज़ होता है, तो उसका भी कॉस्ट अगर आप लोग यूज़ करोगे तो आपको 800 रुपये ऊपर से देने होंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है जब आप ac लेते हो और इंस्टॉलेशन के वक्त, क्योंकि जब ac लेने के बाद इंस्टॉलेशन और जो पूरा फिटिंग विटिंग करने में जो एक्स्ट्रा कॉस्ट आता है वो कोई कंसीडर नहीं करता, तो ये आपको ध्यान रखना है।
तो दोस्तों ये वोल्टास का 1 टन का 5 स्टार ac और 2020 का मॉडल है। और बात करें इसकी प्राइसिंग के बारे में, तो इसकी प्राइसिंग मैंने ऑफलाइन ली कोहिनूर इलेक्ट्रॉनिक्स से और वहां पे सब कुछ डिस्काउंट वगैरह बार्गेन वगैरह करने के बाद वो 34 तक आए। 34,000 रुपीज़ मुझे पे करना पड़ा और मैंने पेमेंट किया था क्रेडिट कार्ड HDFC से और वहाँ पे मुझे 10% का कैशबैक भी मिला। तो जहाँ पे इसकी इफेक्टिव प्राइस हो जाती है 31,000 रुपीज़। तो कुल मिला के 31,000 रुपीज़ में 1 ton 5 star AC dual inverter AC बहुत ही अच्छा डील लगा। तो आप भी अगर लेने का प्लान कर रहे हो तो इसकी जो बाइंग लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ। और एक और चीज़ यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा, इस ac में अगर आप ऑफलाइन लेते हो तो आपको 5 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलती है और 10 साल का वारंटी मिलता है आपको कंप्रेसर पे, तो जो कि बहुत अच्छी बात होगी। I don't think कोई भी ब्रांड 5 साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी दे रही है। तो ये आपको अगर परचेस करना है तो मैं सजेस्ट करूंगा आप ऑफलाइन ही लीजिए, लेकिन फिर भी अगर आप इंटरेस्टेड हो ऑनलाइन लेने के लिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक डाल ही दी है।
इसी के साथ ही साथ अब मैं करने वाला हूं इसका रिव्यू बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, ना कि इस वीडियो में। तो हमारे चैनल पे आप जुड़े रहिए, सब्सक्राइब का बटन दबाने के बाद बेल आइकन जरूर दबाना, क्योंकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। और मैं बहुत ही जल्दी इसका रिव्यू लेके आने वाला हूं, जहां पे हम लोग चेक करेंगे इसकी कूलिंग, रिमोट के फीचर्स, कितना अच्छा एक्सपीरियंस रहा, तो सब कुछ मैं बताने वाला हूं उस वीडियो में। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बस दबा दीजिए। और इसी के साथ ही साथ आपको वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया जरूर कीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, कुछ सवाल सुझाव वहां पे भी मैं आपके आंसर कर ही दूंगा। तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में, till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.